नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ MTNL के बारे में, महानगर टेलीकॉम निगम लिमिटेड के बारे में। तो आप सभी जानते हैं MTNL एक गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है। टोटली इसके जो प्रमोटर है, इसके जो ज़्यादा हिस्सेदारी है वो टोटली गवर्नमेंट के पास है। तो MTNL और MTNL, अ, जो है वो BSNL के साथ जुड़कर गवर्नमेंट काम करते थे, मतलब टेलीकॉम सेक्टर में काम करते थे। तो BSNL सेक्टर का बहुत प्रॉब्लम इशू हुआ क्योंकि बहुत सारे कर्जा बढ़ चुके थे और बहुत सारे टेलीकॉम सेक्टर में बहुत सारे प्रॉब्लम इशू हुआ। तो इसीलिए, अ, BSNL का जो ग्रोथ था वो टोटली ही क्लोज होने को देखने को मिला था। तो गवर्नमेंट अभी वो सेक्टर चला नहीं पा रहा है क्योंकि हर साल में उसका कर्जा, हर साल में उसका प्रॉफिट तो नहीं हो रहा है, हर साल उसका लॉस बढ़ रहा है, साथ ही साथ उसका कर्जा भी बढ़ते जा रहा है। तो इसी के लिए गवर्नमेंट ने एक नया, आ, फैसला लिया है। उस फैसले के बारे में यहाँ पे बताऊंगा और उस फैसले से आपको क्या फ़ायदा मिलने वाला है, तो ज़रूर इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। आप इस शेयर में निवेश नहीं भी कर करके रखे तो, तो भी फिर इस मतलब न्यूज़ को ज़रूर आप कवर करिए। आप ज़रूर देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और इसमें आपको निवेश करने का क्या राय होने वाला है उसके बारे में भी यहाँ पे मैं डिटेल्स में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis, daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के MTNL के बारे में। तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। आज मार्केट ऑब्वियसली डाउन टेन में ओपन हुआ, मतलब मार्केट जो ओपन हुआ नेगेटिव में ओपन हुआ था, Nifty Sensex डाउन टेन में ओपन हुआ था। तो फिर से रिकवरी किया और अभी भी मार्केट रनिंग है, कोई भी डेटा चेंज हो सकते हैं। तो देखिए आज के दिन भी करीबन, अ, वन परसेंट का अपटर्न यहाँ पे देखने को मिला। तो MTNL में जो महानगर टेलीकॉम निगम लिमिटेड है, जिसका शॉर्ट फॉर्म MTNL है, आप एनएससी में सर्च करेंगे तो MTNL आपको सर्च करना पड़ेगा। तो इस MTNL, अ, कंपनीज में आपको, अ, जो पाँच दिन का चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा तभी आपको पता चलेगा। देखिए पाँच दिन में मार्केट में जिस तरीके से गिरावट हुआ था, देखिए मैं यहाँ पे Nifty के ऊपर आ चुका हूँ। दे-, यहाँ पे देखिए पाँच दिनों में करीबन करीबन चार परसेंट का गिरावट हुआ था Nifty का। तो इतना ज़बरदस्त गिरावट होने के बाद भी MTNL क्यों नहीं गिरा, MTNL क्यों पाँच दिन में अप टेन से अप टेन जा रहा है, क्योंकि, क्योंकि इस तरीके से परफॉर्मेंस क्यों हो रहा है, डेली बेसिस हाई क्यों कर रहा है। इसके पीछे एक सबसे बड़ा ब्रेकिंग न्यूज है और सबसे बड़ा न्यूज़ है। इसके चलते हुए कंपनी का हाल और फ्यूचर के हालत भी चेंज होने वाला है, क्योंकि ये जो न्यूज़ है वो मुझे तो ज़बरदस्त लगा फ्यूचर के लिए। तो आप इसके ऊपर मैं पूरा डिटेल्स में आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, इसका मत करना। और मेरे वीडियो आपको इन्फॉर्मेबल लगे तो लाइक करना, नहीं तो छोड़ दीजिए। तो देखिए यहाँ पे जो न्यूज़ है उसी के बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले कंपनी कौन सा सेक्टर से बिलोंग करता है आप देख लीजिए। कंपनी टेलीकॉम सेक्टर से बिलोंग करते हैं और साथ ही साथ कंपनी का जो फाउंडर है आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है। आप दे-, आप देख लीजिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का यहाँ पे टोटली शेयर है और इस कंपनी को गवर्नमेंट क्या करने वाला है, बेचने वाले हैं। टोटल सेक्टर बेचने नहीं वाले हैं, इसका कुछ एसेट बेचने वाला है। उसी का बीटिंग होने का जो न्यूज़ सामने आया, ऑफिशियली जो न्यूज़ पब्लिश आया, तो उसी के बारे में यहाँ पे बात करूँगा। तो वो अगर इस कंपनी को शेयर मतलब इस कंपनी का एसेट बेचा जाएँगे और कंपनी का शेयर बेचा जाएँगे तो क्या होने वाला है फ्यूचर के लिए, वो एक बार आपको ध्यान से सोचना होगा, तभी आप जान पाएंगे फ्यूचर में इसका क्या राय होने वाला है। तो यहाँ पे मैं न्यूज़ के ऊपर आ चुका हूँ और न्यूज़ जो पब्लिश किया है वो एनडीटीवी प्रॉफिट के ऊपर न्यूज़ पब्लिश किया गया है। आप इस साइट में जाकर खुद जाकर चेकआउट कर सकते हैं। मैं एनडीटीवी प्रॉफिट के साइट से मैं इस न्यूज़ को पब्लिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए सेंटर लिस्ट, यहाँ पे list six BSNL MTNL asset, मतलब जो सिक्स MTNL और BSNL का जो एसेट है वो और यहाँ पे देखिए कोर जो सेल्स करने वाला है उसी के बारे में यहाँ पे बात करने वाला है। तो सेल्स एक्चुअली जो होगा उसी के बारे में यहाँ पे बात होने वाला है। तो पूरा डिटेल्स में आपको एक बार दिखा देता हूँ, तभी आपको क्लैरिटी मिल जाएगा। तो आप तो सभी जान चुके हैं MTNL और BSNL दोनों ही गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है, मतलब दोनों का हिस्सेदारी जो है, प्रोमोटर का जो हिस्सेदारी है, टोटली प्रोमोटर का हिस्सेदारी गवर्नमेंट के पास है। तो गवर्नमेंट इसका ज़्यादातर हिस्सेदारी है और इसमें कितना एफोर्डेबल होने वाला है अगर गवर्नमेंट इस शेयर को बेच बेचना स्टार्ट कर दे और इसका एसेट बेचना स्टार्ट कर दे तो कितना एफोर्डेबल होने वाला है वो एक बार समझ लीजिए। यहाँ पे देखिए, पहले आप न्यूज़ को देख लीजिए। यहाँ पे देखिए, being the non core asset monetization process the, यहाँ पे देखिए department of investment and public asset management, मतलब दीपम। हर कोई टेलीकॉम सेक्टर को जो कॉन्फ़िगर करता है, जो कॉन्फ़िगर मतलब जो कोई भी राय लेना होगा आपको दीपम से ही राय लेना होगा, क्योंकि उसका जो डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट, मतलब जितने सारे इन्वेस्टमेंट का जो प्लेटफॉर्म है वो पब्लिक एसेट मैनेजमेंट वो दीपम के माध्यम से होता है। तो दीपम ने बताया है टुडे, मतलब टुडे का मतलब पिछले दिनों में, पिछले दो दिन पहले इस न्यूज़ को पब्लिश किया गया था। तो today invited bids to sell six asset, यहाँ पे देखिए state run telecom firm Bharat Sanchar Nigam limited, मतलब BSNL and Mahanagar telecom Nigam limited, मतलब MTNL through its new asset monetization portal. मतलब गवर्नमेंट ने डिसाइड कर चुके हैं जो BSNL है और जो MTNL है इसका सिक्स एसेट, मतलब सिक्स टाइप एसेट, वो कौन सा एसेट बेचेंगे वो तो बात की बात है। सिक्स टाइप एसेट बेचने वाला है वो शायद टावर भी बेचते, शायद उसका जो इतने सारे आ, बहुत सारे एसेट है उसको बेचे, कौन सा बेचेंगे वो तो अभी यहाँ पे डिस्कस करना ही है। सिर्फ यहाँ पे बताया गया है सिक्स टाइप एसेट यहाँ पे बेचने वाले हैं, वो भी किसका किसका, BSNL का और MTNL का। यहाँ पे देखिए नॉन कोर एसेट मोनेटाइजेशन कमी, यहाँ पे देखिए कम commence with the first set of six properties BSNL and MTNL के ऑब्वियसली बेचेंगे, वो भी दीपम सिक्योरिटीज तुहिन कांता पांडे यहाँ पे देखिए ट्वीट करके बताया है। तो ये मेरा बात नहीं है, आप खुद जाकर देख सकते हैं। सिक्योरिटी ऑफ दीपम मतलब जो ट्वीट करने वाला है, मतलब ट्वीट किया है दीपम ने, खुद ट्वीट किया के, करके बताया है इस न्यूज़ के बारे में। यहाँ पे ट्वीट के सारे डेटा यहाँ पे अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कंपनी का बेचने का जो टोटल एसेट है, कौन कितना बेचेंगे बात देख लीजिए। The government has listed for sale realistic asset, मतलब जितने सारे रियलिस्टिक एसेट है, मतलब मान के चले जितना इसका जो बिल्डिंग है, जितने सारे टावर्स है, उसी का सिक्स आइटम्स यहाँ पे, सिक्स टाइप्स आइटम यहाँ पे बेचने वाला है। वो भी कितना पैसे के लिए, अगर telecom communication at reserve price around one thousand crore according to the report, मतलब रिपोर्ट के माध्यम से जाना जा रहा है कि वन थाउजेंड वन हंड्रेड करोड़ यहाँ पे रुपीज़ का अमाउंट मतलब एसेट बेचने वाला है। तो उसमें से कंपनी उस गवर्नमेंट उस पैसे को इसका जो कर्जा है उसी पर लगाएगा, क्योंकि इसका कर्जा धीरे धीरे बहुत ग्रोथ हो रहा है, बहुत अच्छे लेवल पे कर्जा बढ़ रहा है। <clears throat> तो ये जो ऑन नवंबर 18 मतलब 18 नवंबर में शेयर्स MTNL रेज, मतलब इसी के न्यूज के चलते हुए MTNL देखिए 15% से 20% तक ग्रोथ हुआ, मतलब सॉरी ट्वेंटी रुपीज़, twenty point seven zero rupees का ग्रोथ है, 15% का ग्रोथ। आप अभी भी चार्ट पैटर्न देख लीजिए, 5 दिन में कितना परसेंट का ग्रोथ हुआ। आप एक मंथ का चार्ट पैटर्न ऑन कर दीजिए, यहाँ पे बारह, अठारह तारीख से आप एक बार चार्ट पैटर्न देख लीजिए, देखिए फिफ्ट करीबन करीबन 12% का ग्रोथ। तो 12-13% का ग्रोथ, इतना ज़बरदस्त ग्रोथ होने का सिर्फ एक ही रीज़न है, वो जो गवर्नमेंट ने जो शेयर बेचने का जो फैसला लिया, वो फैसला पब्लिक को अच्छा लगा, क्योंकि पब्लिक को यही चाहिए कि टोटली गवर्नमेंट जो सेक्टर है, जो पीएसयू सेक्टर है, वो प्राइवेटेशन मतलब प्राइवेट हो जाए, तब कंपनी रॉकेट की तरह भागेंगे। क्योंकि ये बात भी सही है, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट के पास शेयर रहेंगे तो गवर्नमेंट क्या करने के लिए काम करते हैं, गवर्नमेंट ज़्यादातर पब्लिक को सर्विस देने के लिए काम करते हैं। तो सर्विस देने के लिए काम करते हैं तो उसको प्रॉफिट के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं रहते, उसका मेन टारगेट है जितना एक्सपेंस होता है उस एक्सपेंस को थोड़ा सा निकलवा जाए। मगर एक्सपेंस निकलने से तो कुछ फ़ायदा नहीं होगा, कंपनी को तो लॉस ही होगा ना। तो कंपनी क्या करेंगे, मतलब जितने सारे प्राइवेटेशन कंपनी, मतलब मान के चलिए रिलायंस, रिलायंस क्या करते हैं, रिलायंस करते हैं, रिलायंस का मेन फोकस है कस्टमर को सर्विस भी देना है, साथ ही साथ वह, उस वहाँ से प्रॉफिट भी कमाना है। मगर गवर्नमेंट का क्या काम है, गवर्नमेंट का काम है कि सिर्फ सर्विस दे, देना ही मेन मकसद है, प्रॉफिट कितना है वो तो छोड़ दीजिए, उसके लिए जितना कर्जा हो, हो रहा है वो होने दीजिए। तो इसीलिए जो ये जो न्यूज़ है, ऑब्वियसली ये न्यूज़ एक प्लस पॉइंट मैं जरूर कहूँगा, इस प्लस पॉइंट को फोकस करके आपको चलना है, क्योंकि इस प्लस पॉइंट से ही अगर ये डील फाइनल हो जाए और अगर इस टाइप न्यूज़ फिर से आ जाए कि टोटली गवर्नमेंट ने इस सेक्टर को बेचने वाले हैं, तो इस कंपनी तो रॉकेट की तरह भागेंगे। आप यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ का शेयर अभी आज देखने को मिला है वो अभी टू हंड्रेड रुपीज़ भी देखने को मिल सकता है। देखिए कितना जाएगा कितना गिरेगा वो तो बात के बात है। अभी तो मुझे लग रहा है कंपनी का जो न्यूज़ पब्लिश किया है, जो गवर्नमेंट ने जो इस न्यूज़ को पब्लिश किया है, इसका इम्पैक्ट आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो कंपनी के बारे में एक बार डेटा भी आपको दिखा देता हूँ। कंपनी देखिए करीबन वन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। मान, मान के चलिए एक माइक्रो कैप टाइप, मतलब sorry small cap type company है। इसका देखिए return of equity, return of capital सब सब माइनस में है, क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडरी कंपनी है। आपको हमेशा इस कंपनी में इस तरीके से परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए पोर्स कुछ भी नहीं है, मतलब कोई भी पॉजिटिव सिंबल यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, सिर्फ के सिर्फ नेगेटिव सिंबल ही यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे देखिए कंपनी हर साल में, हर साल में कंपनी लॉस कर रहा है। एक बार सिर्फ इस फिगर को देख के ही आपको पता चलेगा, कोई भी साल में आपको देखने को पॉजिटिव देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है। और B S N L M T N L के तो बारे में आप जान ही चुके हैं, आप कितने लोग B S N L M T N L use करते हैं। ज़्यादातर जो लैंड लाइन था वो भी टोटली बंद हो चुके हैं मोबाइल के ज़माने में। साथ ही साथ बी और एयरटेल और जियो जिस तरीके से काम कर रहे हैं, और वोडाफोन भी है काम कर रहे हैं जिस तरीके से, उस तरीके से BSNL उस ऑफर तो जरूर दे रहा है। सबसे ज़्यादा ऑफर BSNL का है, मगर BSNL का किसी जगह पे टावर नहीं है, तो आपको कैसे नेटवर्क मिलेगा? तो आप किसी को फ़ोन करेंगे, इंटरनेट यूज़ यूज़ करेंगे तो गांव में जा, मतलब विलेज में रहते हैं, सॉरी विलेज में नेटवर्क नहीं रहते, मगर हाँ आ, बहुत सारे टाउन में ज़रूर रहेंगे, बहुत सारे शहरों में ज़रूर नेटवर्क रहेंगे, क्योंकि उतना अच्छा खासा फ़ायदा नहीं मिलता है, तो इसलिए ज़्यादातर कस्टमर एयरटेल, जियो और वोडाफोन को प्रेफर करते हैं। तो इसीलिए BSNL को बहुत दिक्कत झेलना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए कंपनी का जो ओवरऑल बात है मैं आपको दिखा चुका हूँ, सारे साथ ही साथ कंपनी का कर्जा भी आपको दिखा दूंगा। यहाँ पे देखिए बोरिंग, तो कंपनी का देखिए हर साल में कर्जा ग्रोथ हो रहा है, हर साल में 26,000 करोड़ का कर्जा है। इतना बड़ा कर्जा लेकर कंपनी चल रहा है, मतलब कंपनी मतलब गवर्नमेंट चल रहा है। देखिए गवर्नमेंट के पास ही टोटल हिस्सेदारी है, कितना 56.89% का हिस्सेदारी। और यहाँ पे देखिए डीएस के पास 14% होल्डिंग है। पब्लिक तो ज़बरदस्त माल खरीदारी करेंगे ही, क्योंकि इस तरीके से कंपनी उसको पसंद है। देखिए मैं ये नहीं कहूँगा कंपनी ख़राब है, कंपनी अच्छा है, मगर कंपनी जब तक गवर्नमेंट इसको शेयर नहीं बेचेंगे, जब तक इसके ऊपर ज़्यादातर काम नहीं होंगे, तो कंपनी किस तरीके से चलेगा। देखिए आपका फंड 89% डाउन है, मतलब पहले दिन से आप निवेश करके रखे थे तो आपका फंड अभी करीबन करीबन 90% डाउन टेन में चल रहा है। तो आपका 1 लाख निवेश करके रखे थे, आपका 90,000 का लॉस चल रहा है। तो इस टाइप कंपनी में निवेश करके क्या फ़ायदा। हाँ न्यूज़ अच्छा है, इस न्यूज़ के चलते थोड़ा सा अपस्टेन आपको जरूर देखने को मिलेगा, मगर अभी तक गवर्नमेंट ने पूरा शेयर नहीं बेचा, तो मुझे लगता है कंपनी में थोड़ा सा वो अपटेन देखने के बाद फिर से डाउन टेन आपको देखने को मिल सकता है। तो आशा करता हूँ इस जॉब में, सॉरी इस स्टॉक में आप निवेश ना ही करें तो अच्छा है, क्योंकि इसका पैरामीटर मुझे टोटली नेगेटिव में लगा। तो मैं मेरे जितने सारे यूज़र है, मैं यही कहूँगा आप इससे बहुत अच्छा खासा कंपनी मिल जाएगा टेलीकॉम सेक्टर में, उसके ऊपर फोकस रखिए। पेनी स्टॉक है और अच्छा खासा आ, कम प्राइस में मिल रहा है, इसका मतलब यहाँ पे जाकर ज़बरदस्त माल खरीदारी करेंगे ये बात तो गलत हो जाएगा। फ्यूचर में आपको ही वो पैसा आपको टोटली मतलब यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। तो आप फिर भी यहाँ पे निवेश करना ही चाहते हैं तो मैं यही कहूँगा आप सौ, एक सौ, दो सौ रुपया लगा के छोड़ दिए, ज़्यादा मत लगाइए, पाँच सौ रुपया तक लगा के छोड़ दीजिए कि पाँच सौ रुपया मुझे लॉस हो जाए तो कोई बात नहीं। हाँ, आपका कैपिटलाइजेशन एक लाख दो लाख रुपया है तब आप पाँच सौ लगाइए, आपका कैपिटल दस हज़ार रुपया है तो आप सौ रुपया लगा के छोड़ दिए, ज़्यादा निवेश मत करिए। तो सौ रुपया लॉस हो जाएगा तो कोई बात नहीं, अगर चल चल गया कंपनी तो बहुत अच्छा, नहीं चला तो कोई बात नहीं। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना और मेरे वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।